सोशल इडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें एक व्यक्ती अपाहिच बन कर भीक मांगता है लेकिन तभी एक व्यक्ती आता है और उसका परदा फाश कर देता है वो उसके पैसे लेकर भाग जाता है तभी उसके पीछे वो व्यक्ती भी भागने लगता है जो की बिखारी बनने का नाटक कर रहा था इस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक सक्ष मार्किट में भीक मांग रहा है उसने अपने पैरों पर पट्टी लगाई है जिसे देख लगता है कि वो अपाहिज है उसने अपने पास एक डबा रखा है जिसमें लोग पैसे डालते हैं तब ही एक व्यक्ति पैसे देने के बहाने आता है वो उसको सिक्का देता है और पूरा का पूरा डिबा उठा कर ले जाता है लेकिन चमतकार या फिर कह सकते हैं उस व्यक्ति की सच्चाई तो तब पता चलती है जब वो भी उसके पीछे तेज तेज दोड़ने लगता है इस वीडियो को ट्विटर हैंडल पर बिजनसमेन हर्श गोयनका ने शेयर किया है जो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं वो मज़ेदार वीडियो और जोक्स शेयर कर फैंस को हसाने की अकसर कोशिश करते रहते हैं इस बार उन्होंने यह मज़ेदार वीडियो शेयर किया जिसको देख कर लोग हस हस कर लोट पोट हो रहे हैं हर्श गोइंका ने इस वीडियो को शेयर करते हुए इसके कैप्शन में लिखा चमतकार सोशल मीडिया पर यह वीडियो अब तेजी से वाइरल हो रही है सोशल मीडिया पर इस वीडियो को 37,000 से भी अधिक व्यूज मिल चुके हैं साथ ही इस वीडियो को 2000 से जादा लोग लाइक भी कर चुके हैं इसके अलावा 410 लोग इस वीडियो पर रीट्वीट भी कर चुके हैं लोग ने इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट सेक्शन में अलग-अलग तरहा के रियाक्शन भी दिये आज कल कई लोग ऐसा नाटक करते हैं जो पैसे के लालच में अपाहिज बनते हैं और लोगों से पैसे मांगते हैं ताकि लोग उन पर दया करे और उनको दान कर दे लेकिन ये बहुत गलत है ऐसा नाटक करके लोगों को गुमरहा करके जिस तरह इस व्यक्ति ने लोगों से पैसे एठे उसे देख लोग काफी हरान है और इस वीडियो को अपने अधर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भी लगातार शेयर कर रहे हैं और इस वीडियो पर कमेंट कर रहे हैं इसके अलावा इस वीडियो पर अलग-अलग तरह की प्र शेयर करे